Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number seven motion force and work. आज हम लोग इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर टू आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। एंड साथ ही मैं आपको बता दें कि ये जो लेक्चर है हमारा इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर यानी कि आखिरी लेक्चर होने वाला है। फाइनली हमारा ये जो चैप्टर है आज खत्म हो जाएगा। एंड दोस्तों आपको बता दें यहाँ पे कि हमारे जो वीडियो से हम साइंस के रेगुलरली बेसिस पे अपलोड कर रहे हैं, तो जो भी चैप्टर्स आपको पहले जो नहीं मिल रहे थे तो आप दोबारा से एक बार चेक कीजिएगा आपके प्लेलिस्ट सेक्शन में। हम बहुत सारे चैप्टर्स नए तरीके से बना रहे हैं दोस्तों, आपको बहुत सारे चैप्टर्स जो पुराने आपको नहीं मिल रहे थे वो भी आपको मिलते रहेंगे दोस्तों। तो एक बार जरूर से प्लेलिस्ट चेक करते रहना, हर दिन हर दो तीन दिन पे आप एक बार प्लेलिस्ट चेक करते रहोगे तो आपको कुछ ना कुछ नए चैप्टर्स वहां पे देखने मिलेंगे। ठीक है, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं अपनी तरफ से, डेली मेहनत कर रहे हैं आप लोग के लिए वीडियोस बनाने के लिए, तो प्लीज हमें थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए एंड ऐसे ही हमारे वीडियोस को प्यार भर से देखते रहिए। ठीक है दोस्तों, तो शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। देखो दोस्तों, ये चैप्टर जो है motion Force and Work, पहला लेक्चर अगर आपने देखा होगा तो आपको याद होगा कि हमने आपको पढ़ाया था कि मोशन का मतलब क्या होता है। मोशन पढ़ाया था, फिर आपको हमने बताया था कि डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, दोनों में फर्क क्या होता है, फिर स्पीड एंड वेलोसिटी क्या होती है, ये हमने डिस्कस किया था। एंड साथ ही में आपको बताया था कि इंस्टेंटेनियस स्पीड या फिर आप बोल सकते हो एवरेज स्पीड क्या होता है, ये हमने कल एग्जाम्पल्स के माध्यम से आपको समझाने की पूरी कोशिश की थी। तो आज हमारा सेकंड लेक्चर है और आखिरी लेक्चर है, इसमें कुछ टॉपिक्स रह गए हमारे सिलेबस के अंदर, तो हम लोग भी इसको खत्म कर देते हैं। तो सबसे पहला जो आज का जो टॉपिक हमें पढ़ना है, जो हेडिंग है दोस्तों, वो है एक्सेलरेशन। ठीक है, ये वर्ड आपने बहुत पहले सुना भी होगा, एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन का बेसिक मीनिंग सबसे पहले मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं दोस्तों। जैसे कि आपको पता है कि हम गाड़ी चलाते हैं, जैसे कि आप लोग सेवेंथ में हो तो बहुत सारे आप में से ऐसे स्टूडेंट होंगे जो थोड़े बहुत गाड़ी चलाते होंगे या फिर साइकिल तो एटलीस्ट चलाते होंगे, लेकिन यहाँ पे हम साइकिल की बात नहीं करेंगे, लेकिन आपने गाड़ी जरूर से देखा होगा, इवन बाइक या फिर स्कूटी देखा होगा आपने। तो उसमें क्या होता है कि राइट की तरफ आप जब देखोगे दोस्तों, राइट जो आपका हाथ होता है, ठीक है ना, इस तरह से हम लोग चलाते हैं, ठीक है ना, ये यहाँ पे ब्रेक होता है या फिर क्लच होता है। स्कूटी रहेगी तो ब्रेक रहेगा और बाइक रहेगा तो क्लच रहता है यहाँ पे, जिससे हम लोग गियर्स अप एंड डाउन करते हैं और क्लच इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, अब दूसरा क्या होता है, यहाँ पे एक्सेलरेटर होता है। तो एक्सेलरेटर का काम क्या होता है कि whenever we increase the accelerator, हम लोग क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, एक, एक तरीके से इस तरह का डायरेक्शन देते हैं। आपको पता होगा, आप लोग अपने फादर के या फिर बड़े, बड़े भाई बहन होंगे या फिर आपके, तो गाड़ी जरूर बैठ के थोड़ा बहुत जो चलाते होंगे या फिर एक्टिंग जरूर करते होंगे चलाने का। बचपन में हम भी ऐसे ही करते थे। तो नॉर्मली क्या बोल रहा हूं यहां पे मैं कि वो एक्सेलरेटर को जब आप पॉजिटिव डायरेक्शन में लेके जाओगे तो वो एक्सेलरेशन की वजह से क्या होता है, एक्सेलरेटर की वजह से क्या होता है, आपकी जो स्पीड है वो बढ़ती है, करेक्ट है। फिर जब भी आप गाड़ी चला रहे होते तो अभी आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने गाड़ी चलाया होगा तो उनको पता होगा कि हम जब एक्सेलरेटर दे देते हैं और whenever we want to decrease our speed तो हम एक्सेलरेटर को छोड़ भी देते हैं।
यानी कि रिवर्स डायरेक्शन में दे देते हैं या फिर ढीला छोड़ देते हैं, करेक्ट है, ताकि वो वापस से घूम के अपने न्यूट्रल पोजीशन पे आ जाए। ये समझ में आ रहा है दोस्तों? यानी कि हम एक्सेलरेटर का इस्तेमाल करते हैं टू इंक्रीज द स्पीड और डिक्रीज द स्पीड, करेक्ट है दोस्तों, समझ में आ रहा है? तो acceleration is nothing but the rate of change of velocity. क्या बोलते हैं हम लोग इसको इंग्लिश में, हमारा डेफिनेशन क्या बोलता है, the rate of change of velocity. यानी कि हमारा जो वेलोसिटी होता है, यानी कि स्पीड जो होता है, वो टाइम के हिसाब से चेंज होता रहता है। कभी हम ज्यादा करते हैं, कभी उसको कम करते हैं, तो वो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो हमारा एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या बन जाएगा दोस्तों, ये तो डेफिनेशन हो गया, the rate of change of velocity is called as acceleration. And acceleration का जो फॉर्मूला है वो हम लोग आपको अगर बताने की कोशिश करें तो एक्सेलरेशन इज नथिंग बट, मैंने क्या बोला, change in velocity, change in velocity हो रहा है, वो भी किससे, रेट के हिसाब से। तो रेट का मतलब क्या होता है, टाइम के हिसाब से, यानी टाइम के हिसाब से कैसे वो चेंज हो रहा है। तो change in velocity upon time, this is the formula for calculating the acceleration, ठीक है। तो whenever we want to increase our speed, हम इंक्रीज कर लेते हैं, जब भी हम लोग को स्पीड को कम करना होता है तो हम क्या करते हैं, रिड्यूस कर लेते हैं, और यही चीज होता है हमारा एक्सेलरेशन, ठीक है। तो acceleration is nothing but change in velocity upon total time taken, जितना भी लेगा। और उसको हम लोग नॉर्मल मैथमेटिकल लैंग्वेज में इस प्रकार भी लिख सकते हैं, एक्सेलरेशन को स्मॉल लेटर ए से डिनोट करते हैं। चेंज इन वेलोसिटी का मतलब होता है एक बहुत ज्यादा वेलोसिटी होगा, यानी कि एक फाइनल वेलोसिटी होगा, यानी कि कैपिटल वी, और एक इनिशियल वेलोसिटी होता है जिसको हम लोग यू बोलते हैं, इनिशियल वेलोसिटी, और अपॉन टाइम मतलब टी, ठीक है। तो a is equal to v minus u upon t, ये थोड़ा सा मैं हायर स्टैंडर्ड के हिसाब से बता दिया, ये सब आप नाइन्थ में पढ़ोगे, लेकिन आपको ये याद रखना acceleration is equal to change in velocity upon time, और मैथमेटिकल एक्सप्रेशन में उसको a is equal to v minus u upon t भी लिखते हैं। ये मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा बताया आपको जानबूझ के, ताकि अगर आप ये लिखते हो तो आपके जो एग्जाम चेक करने वाले रहेंगे, पेपर चेक करने वाले जो टीचर्स रहेंगे, आपसे बहुत ज्यादा इंप्रेस हो जाएंगे, ठीक है। तो ये जरूर से लिखना, a for acceleration, change in velocity का मतलब होता है फाइनल वेलोसिटी जिसको वी से बोलते हैं, माइनस इनिशियल वेलोसिटी जो पहले का वेलोसिटी होता है, तो v minus u upon t, that is time period. तो ये हमारा होता है एक्सेलरेशन। तो कोई भी आपको अगर पूछेगा what is the formula for calculating the acceleration, you say acceleration is nothing but change in velocity upon time, और आप ये भी बोल सकते हो कि acceleration is equal to v minus u upon t, correct है। और इसका यूनिट की बात करें, जैसे कि वेलोसिटी का यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकंड, वैसे एक्सेलरेशन का जो एसआई यूनिट होता है दोस्तों, इसकी अगर हम बात करें वो होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है ना। मीटर पर सेकंड स्क्वायर जो होता है वो हमारा क्या होता है, एसआई यूनिट होता है इस पर्टिकुलर एक्सेलरेशन का। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही इजीली समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा पार्ट एक्सेलरेशन का। अब बात करेंगे हम लोग कुछ फोर्स के बारे में, ठीक है, क्योंकि चैप्टर के बारे में, फोर्स मोशन के बारे में तो हमने पढ़ लिया, अब थोड़ा सा फोर्स के बारे में पढ़ेंगे एंड लास्ट में आज के लेक्चर में बात करेंगे वर्क के बारे में, ठीक है। तो फिर हमारा चैप्टर जो है कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो फटाफट से सबसे पहले मैं इस चीज को रफ कर लेता हूं, फिर हम लोग चलते हैं फोर्स क्या होता है उसके बारे में थोड़ा सा स्टडी करने, ठीक है। ओके, हेडिंग डाल लेते हैं फोर्स, ठीक है, फोर्स। अब फोर्स के बारे में हम क्या पढ़ा है आपको, क्या पढ़ा है दोस्तों? इसका मतलब यह है कि आप लोग खुद जानते हो फोर्स के बारे में, बस आपको वो चीज बोलने नहीं आता होगा क्योंकि आप बहुत छोटे हो, अभी सेवेंथ स्टैंडर्ड में हो। लेकिन यहाँ पे मैं वही चीज बताने की कोशिश कर रहा हूं। फोर्स एक ऐसा चीज है जिसके वजह से कोई भी मूवमेंट होता है, यानी कि डिस्प्लेसमेंट होता है, यानी कि with the help of force, ठीक है ना, विद फोर्स क्या हो रहा है आपका डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट अकर्स, आपका जो जो भी डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो होगा। अब इसके ऊपर ना न्यूटन का एक लॉ होता है, जैसे आपको अगर बता दूं मैं तो न्यूटन जो साइंटिस्ट थे आइजैक न्यूटन जी, उन्होंने तीन लॉ बनाए थे हमारे इसके ऊपर, मोशन के ऊपर, थ्री लॉस ऑफ मोशन है उनका। न्यूटन फर्स्ट लॉ है, सेकंड लॉ है, न्यूटन थर्ड लॉ है। ये अभी आपको नहीं पढ़ना है, लेकिन आपका पहला यहाँ पे न्यूटन फर्स्ट लॉ आपके सिलेबस में इंक्लूड किया हुआ है, तो वो मैं आपको बता दूंगा जरूर से कि न्यूटन फर्स्ट लॉ क्या होता है। लेकिन सेकंड लॉ थर्ड लॉ क्या होता है ये आप थोड़े और हायर स्टैंडर्ड में जाओ, बेसिकली नाइन्थ में आपको पढ़ना है वो सब चीज, लेकिन आपको मैं छोटा सा हिंट दे दूंगा यहाँ पे फर्स्ट लॉ का। एंड एक और चीज बताऊंगा, क्योंकि देखो टॉपिक का जो नाम है वो क्या है, फोर्स है। ये आपको पता होना चाहिए कि फोर्स का बेसिक जो मीनिंग है वो क्या होता है। तो फोर्स, जैसे मैंने बोला आपको कि फोर्स क्या था, एक ऐसा चीज है जिसके वजह से डिस्प्लेसमेंट होता है। अब कैसे इसको समझेगा, जैसे कि अगर एग्जांपल मैंने आपको बहुत बार बताया ये वाला, एक समझ लो मेरे पास क्या है, एक टेबल है, ये समझ लो एक टेबल है, इसके ऊपर क्या रखा गया है, एक बॉल रखा गया है, जैसे मैंने बोला। अब ये बॉल कब तक नहीं हिलेगा, जब तक के ऊपर, जब तक मैं इसके ऊपर कोई फोर्स ना लगाऊं। तो समझ लो मैंने एक इसके ऊपर क्या लगाया, फोर्स लगा दिया, ठीक है, मैं समझा रहा हूं फोर्स का मीनिंग समझा रहा हूं। फोर्स एक लगा दिया, तो ये फोर्स लगाने की वजह से बॉल जो है समझ लो इधर से मूव होकर कहां चला गया, यहां पे चला गया। थोड़ा और फोर्स लगाऊंगा तो यहां से वो गिर जाएगा नीचे, यहां पे गिरने लगेगा। समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, यानी कि अगर कोई भी एक्सटर्नल प्रेशर बोल लो, एक्सटर्नल टच बोल लो, यानी कि कुछ ऐसा चीज जो ऑब्जेक्ट को अपने जगह से दूसरे जगह मूव करने में, मोशन करने में मजबूर कर दे, वो जो चीज होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फोर्स बोलते हैं। समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बोल रहा हूं, फोर्स का बेसिक मीनिंग क्या है, यानी कि ये बॉल इधर था पहले, बॉल से इधर चला गया, यानी कि यहां से लेके ये पोजीशन से लेके ये पोजीशन तो उनके बीच में क्या हो गया, डिस्प्लेसमेंट हो गया। एस, एस का मतलब होता है डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, याद रखना, एस का मतलब होता है डिस्प्लेसमेंट, यानी कि बॉल यहां से मूव हुआ तो डिस्प्लेसमेंट हुआ, यहां से यहां मूव हुआ तो यहां पे भी क्या हो रहा है, एक तरीके से डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। इसका मतलब क्या हो रहा है कि कोई, कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट को डिस्प्लेसमेंट करवाने के लिए, यानी एक जगह से दूसरी जगह मूव करवाने के लिए एक ताकत लगती है, एक ताकत वो जो होती है वो क्या होती है, फोर्स होती है। जैसे कि ये मार्कर जो है ये नीचे गिर रहा है, उसको मैं पकड़ रहा हूं, तो यानी कि मेरा हाथ में भी एक ताकत लग रही है। आप एक सामान वहां से उठा के यहां पे रख रहे हो, यानी कि एक ताकत लग रही है। ट्रेन चल रही है, गाड़ी चल रही है, एक ताकत लग रही है। कौन सी ताकत लग रही है, इंजन की ताकत, इंजन ताकत दे रहा है ना, फोर्स दे रहा है, तभी तो गाड़ी आगे चल रही है, ठीक है ना। तो हर चीज में फोर्स है। फैन घूम रहा है तो फैन के ऊपर कौन सा फोर्स लग रहा है, इलेक्ट्रिकल फोर्स लग रहा है, जो मोटर्स क्रिएट कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी आ रहा है। तो हर चीज के पीछे जो मूवमेंट होती है वो उसके पीछे क्या होता है, फोर्स होती है, एक ताकत होती है, वही ताकत को हम लोग क्या बोलते हैं, फोर्स। क्लियर है, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब इसी से मैं बात कर लेता हूं क्योंकि सेम यही टॉपिक है आपका हमारे न्यूटन्स फर्स्ट लॉ में। तो हेडिंग डाल देते हैं न्यूटन्स फर्स्ट लॉ, ठीक है, न्यूटन्स फर्स्ट लॉ क्या होता है इस, ये आप लोग पढ़ लेना दोस्तों, क्योंकि इसका डेफिनेशन जो है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आपको एग्जाम में शायद पूछेगा तो जरूर से पढ़ लेना, लेकिन इसका कंसेप्ट मैं आपको समझाऊंगा। कंसेप्ट मतलब क्या होता है न्यूटन के फर्स्ट लॉ का। तो न्यूटन जो थे हमारे आइजैक न्यूटन, उन्होंने नोटिस किया कि कोई भी ऑब्जेक्ट को मूव करवाने के लिए क्या लगती है, फर्स्ट फोर्स लगती है। तो उन्होंने अपना पहला लॉ उसी के ऊपर बना दिया कि any object when it is at rest position. जैसे मैंने आपको ये अभी अभी डायग्राम बना के दिखाया, मुझे रफ नहीं करना चाहिए था बट फिर भी यहाँ पे फिर से दिखा देता हूं मैं। एक ऑब्जेक्ट है कि any object is at rest position, समझ लो ये बॉल है, ये रेस्ट पोजीशन में मतलब आराम कर रहा है, अपने जगह से हिल रहा है कि नहीं। कब तक रेस्ट पोजीशन में रहेगा? जब तक उसके ऊपर कोई भी एक्सटर्नल फोर्स, यानी कि कोई भी एक्सटर्नल बाहरी रूप से कोई ताकत यानी कि फोर्स उसके ऊपर ना अप्लाई करे, तब तक वो हिलने वाला है क्या? नहीं हिलने वाला। यानी कि जैसे ही इसके ऊपर फोर्स लगा, ये ऑब्जेक्ट जो है मूवमेंट कर लेगा और अपना जगह चेंज कर लेगा या फिर किधर पे भी जा सकता है। तो वो जो फिनोमिनन होता है, that is, any object is considered as the rest position whenever an external unbalanced force is act upon it, and this law is called as the Newton's first law. ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी ताकत नहीं लगेगी, कोई भी फोर्स नहीं लगेगी, दुनिया में ऐसी कोई भी चीज नहीं है जो हिला पाए किसी को भी, एक पत्ता तक नहीं हिलेगा। समझ लो दुनिया में, दुनिया में एक पत्ता भी अगर हिल रहा है ना दोस्तों, तो वो भी एक ताकत की वजह से हिल रहा है, क्योंकि पत्ते हिलने के लिए भी विंड लगती है, हवा लगती है, एयर का फोर्स लगता है, हवा का फोर्स, विंड फोर्स लगता है। तो अगर दुनिया में कोई भी ऑब्जेक्ट यहां से वहां हिल रहा है, कोई भी चीज ऑटोमेटिकली हिल रहा है, मतलब उसके पीछे कहीं ना कहीं एक फोर्स इन्वॉल्व है। और यही जो फिनोमिनन होता है, यही जो लॉ होता है ना, वो न्यूटन ने अपना नाम देके न्यूटन का फर्स्ट लॉ बता दिया कि कभी भी कोई भी ऑब्जेक्ट को मूव करवाने के लिए हमें एक फोर्स लगती है, वो फोर्स होती है हमारी एक्सटर्नल फोर्स, बाहर से फोर्स लगती है। और वो जो फंडा होता है, वो जो लॉ होता है, जो नियम होता है, वो होता है न्यूटन का फर्स्ट लॉ। क्लियर है? कोई भी गाड़ी चला लो, कोई भी चीज चला लो, हम ताकत लगाते हैं। साइकिल चलाने में पेडल मारते हैं, यानी कि हमारे पैर से हम ताकत दे रहे हैं, फोर्स दे रहे हैं। गाड़ी चलती है, इंजन क्या कर रहा है, इंजन के अंदर पिस्टन होता है, आप पेट्रोल डालते हो, ब्लास्ट होता है तो अंदर पिस्टन नीचे ऊपर नीचे हिलता है, वो आपको दिखेगा नहीं, वो इंजन के अंदर होता है, जिसकी वजह से आपके जो चक्के हैं, जो टायर्स के एक्सल होते हैं, वो घूमते हैं। करेक्ट है, तभी आपको आगे जाके मोशन मिलता है और आप गाड़ी चला पाते हो। तो हर चीज, इवन हर चीज में आपका ताकत लग रहा है, तो वही होता है हमारा न्यूटन का फर्स्ट लॉ। ठीक है दोस्तों, अब ये तो हमने पढ़ लिया फोर्स क्या होता है, न्यूटन फर्स्ट लॉ क्या होता है। अब ये फोर्स के बाद एक और चीज है जिसका नाम है वर्क। यहां पे तो फोर्स और वर्क जो है आपस में जुड़े हुए रहते हैं। जैसे मैंने बोला कि यहां पे ऑब्जेक्ट जो है मूव करने के लिए फोर्स की जरूरत पड़ी। अब ये जो ऑब्जेक्ट मूव हुआ, क्या हो रहा है, कुछ काम हो रहा है। ठीक है, मैंने यहां से एक सामान को समझ लो, एक सामान रखा था, मैंने यहां से उठा के इसको यहां पे रखा, मैंने क्या किया, काम किया ना। काम करने के लिए क्या लगा, ताकत। यानी कि फोर्स एंड वर्क जो है ये दोनों आपस में जुड़े हुए रहते हैं। आपस में जुड़े हुए मतलब ये दोनों ही एक दूसरे के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, तो कोई भी वर्क करने के लिए हमें फोर्स चाहिए होता है एंड फोर्स जो है हम लगाएंगे तभी जाके कोई भी टाइप का वर्क परफॉर्म होगा। तो ये चीज हम लोग को पढ़ना है। तो क्या नाम है टॉपिक का, हम लोग बात करेंगे यहाँ पे फोर्स एंड वर्क। ठीक है ना, एक मिक्स टॉपिक है फोर्स एंड वर्क। ठीक है, वर्क जो होता है ये फोर्स के ऊपर ही डिपेंडेंट होता है। ठीक है, तो इसको चलो स्टडी कर लेते हैं। अब जैसे कि यहाँ पे बताऊं मैं आपको एक एग्जांपल यहाँ पे कंसीडर करवाता हूं। जैसे कि कोई भी मशीन्स होती है, फैक्ट्री में काम कर लो, कोई भी व्हीकल हो गया, कोई भी मशीन्स होती है दोस्तों, हर एक चीज में क्या होता है, ताकत लगती है एंड वो ताकत की वजह से मशीन्स अपना मूवमेंट करता है। तो लेट सपोज एक मैं एक्सपेरिमेंट करता हूं यहाँ पे। ठीक है, समझ लो एक मेरा एक टेबल रखा हुआ है यहाँ पे, चलो ठीक है, एक टेबल रखा हुआ है और ये टेबल से एक पुल्ली जो होता है, पुल्ली आपको पता होगा दोस्तों, एक पुल्ली जो है अटैच है यहाँ पे, ठीक है, पुल्ली होती है, ठीक है ना, जैसे वो कुएं में पुल्ली होती है ना, वो आप रस्सी खींचते हो तो बाल्टी रस्सी से खींच के ऊपर पानी भर के आती है, वैसे से मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक रस्सी ऐसे गई हुई है, यहाँ पे मैंने एक वेट लगा दिया, ठीक है ना, यहाँ पे वेट है, ठीक है, एम जी वेट लगा दिया, और यहाँ रस्सी जो है वो इधर से आ रही है और इसके ऊपर एक वुडन ब्लॉक मैंने रख दिया है, ठीक है ना, ये एक ब्लॉक है, ओके। तो ये जो टेबल आपको दिख रहा है, अब ये टेबल के ऊपर जो ब्लॉक रखा हुआ है, ये जो लकड़ी का ब्लॉक है या फिर किसी भी चीज का ब्लॉक है, ये कब सरकेगा यहाँ पे? जब मैं क्या करूंगा, ये वेट को बढ़ाते जाऊंगा, तो समझ लो ये वेट को मैंने और बढ़ा दिया, ठीक है, ये वेट को मैं क्या कर रहा हूँ, बढ़ाते जा रहा हूँ, बढ़ा, बढ़ाते जा रहा हूँ, तो क्या हो जाएगा, ये जो रस्सी से ये जुड़ा हुआ है तो ये नीचे की तरफ जब जाएगा तो हमारा ये जो ब्लॉक है इधर होएगा। बहुत सिंपल सा एक्शन है, कुछ ज्यादा नया नहीं है। जैसे कुएं से हम लोग क्या करते हैं, अब ताकत लगा रहे, तो कुएं से रस्सी को जो खींचते हैं हम ताकत लगा रहे, तो ये पुल्ली होती है जो चक्री जैसी होती है वो घूमती है और वो हमारे रस्सी जो नीचे गई होती है कुएं में बाल्टी से, वो बाल्टी से खींचते हैं हम लोग पानी निकाल लेते हैं। तो सेम उसी प्रकार है, ये ताकत मैंने क्या कर दिया, एक वेट लगा दिया, एक वजन लगा दिया, तो वजन नीचे जब जाएगा, वजन जब नीचे जाएगा तो ये ब्लॉक जो है इधर सरकेगा, इधर सरकेगा, यानी कि उसमें क्या हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। जैसे मैंने अभी बताया कि जब वर्क लगता है, जब सॉरी जब फोर्स लगता है, जब ताकत लगती है तो डिस्प्लेसमेंट होता है, कोई भी सामान इधर से उधर मूव होता है, ठीक है। तो जब मैंने एक फोर्स लगा दिया, ये क्या लगा रहा हूं मैं दोस्तों, एक तरीके से फोर्स लगा रहा हूं, ताकत लगा रहा हूं ना, एमजी वेट लगा रहा हूं, मतलब क्या लगा रहा हूं, फोर्स लगा रहा हूं। तो ये फोर्स लगाने की वजह से ये जो मेरा ब्लॉक था, समझ लो पहले इधर था, अब इधर चला गया, यानी कि क्या हो रहा है, उसके बीच में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, करेक्ट है। और ये जो फोर्स लगा रहा हूं जिसकी वजह से डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो ये ओवरऑल क्या हो रहा है, कोई तो काम हो रहा है। समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बोल रहा हूं, कोई तो एक काम हो रहा है, यानी कि कोई भी चीज के ऊपर जब ताकत लगती है और वो जब अपना पोजीशन चेंज करता है या फिर कोई भी मोशन करता है या फिर कोई भी मूवमेंट करता है, तो ओवरऑल हम चीज हम लोग क्या बोल सकते हैं कि वो अपना क्या कर रहा है, एक वर्क कर रहा है। यानी कि वर्क का अगर मैं एक फॉर्मूला बनाऊं, यानी कि वर्क का एक डेफिनेशन बनाऊं, तो work is nothing but force and displacement which are acting with each other. जैसे कि इसका फॉर्मूला बन जाएगा work is equal to force, कितना फोर्स लगा रहा हूं और उसके वजह से कितना मेरा डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, यानी कि work is equal to force multiply by displacement, and this is the formula for calculating the work. Any work, कोई भी काम हो उसको अगर मुझे कैलकुलेट करना है तो मुझे क्या चीज की जरूरत है, कितना फोर्स लग रहा है वो और कितना डिस्प्लेसमेंट उसके वजह से हो रहा है वो, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो आपस में, आपका वर्क का जो वैल्यू है आ जाएगा। यानी कि शॉर्टकट तरीके से अगर मैं लिखूं तो वर्क को लिखते हैं हम लोग डब्ल्यू, फोर्स के लिए लिखते हैं हम लोग एफ और डिस्प्लेसमेंट के लिए लिखते हैं हम लोग एस, ठीक है ना। तो work is equal to W is equal to F into S and this is the formula for calculating the work done of any object, ठीक है। तो हर जगह मशीनरीज में हो गए या फिर कोई भी चीज ले लो, गाड़ी ले लो, ऑटोमोबाइल्स ले लो, क्या होता है, जैसे ही इंजन चालू किया आपने, मतलब पेट्रोल जा रहा है, पेट्रोल की वजह से उसमें आग लगती है, ब्लास्ट होते हैं, तो पिस्टन जो होती है अंदर की, कभी मैं और, क्योंकि मैं ऑटोमोबाइल इंजीनियर हूँ मुझे पता है दोस्तों, तो मैं कभी और आपके ऊपर एक, इसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा अगर आपको जानकारी जानना चाहते हो कि ऑटोमोबाइल कैसे फंक्शन करते हैं, काफी इंटरेस्टिंग वीडियो बनाऊंगा। तो पिस्टन जो है वो ऊपर नीचे जब होता है तो उसके अंदर क्रैंक शाफ्ट होता है, क्रैंक शाफ्ट रोटेट होता है, जिसकी वजह से आपके टायर्स घूमते हैं। तो टायर्स घूम रहे हैं यानी कि गाड़ी आपकी आगे चल रही है, तो मतलब अंदर से ताकत लग रही है, फोर्स लग रही है, तो आपकी गाड़ी आगे चलेगी। मतलब फोर्स की वजह से क्या हुआ, डिस्प्लेसमेंट हुआ।
तो फोर्स की वजह से जब डिस्प्लेसमेंट हुआ तो ओवरऑल गाड़ी क्या कर रहा है, कुछ वर्क कर रहा है। समझ में आ रहा है दोस्तों, ये गाड़ी क्या कर रहा है, कुछ वर्क कर रहा है, यानी कि एक तरीके से वो भी क्या हो गया, वर्क हो गया। मशीन्स काम करते हैं, ऐसे इंसान भी वैसे ही काम करता है। हम खाते हैं, हमें ताकत मिलती है, फोर्स अंदर से आ रहा है, हम फोर्स लगा रहे हैं, कोई भी काम कर रहे हैं, ठीक है। तो फोर्स की वजह से डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, वर्क हो रहा है, तो that is nothing but W is equal to F into S. ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, इसका एस आई यूनिट भी याद रखना है, ठीक है। जो यूनिट है, अगर आपको एग्जाम में पूछेगा कि what is the S I unit, तो आपको याद रखना है कि जैसे फोर्स का यूनिट होता है न्यूटन, ठीक है ना, फोर्स का यूनिट क्या होता है, न्यूटन होता है। डिस्प्लेसमेंट यानी कि डिस्टेंस होता है आपका एक तरीके से मीटर होता है, तो न्यूटन मीटर उसका यूनिट होता है। और इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक तरीके से डायरेक्टली हम लोग लिखना चाहेंगे तो न्यूटन मीटर लिख लो, या फिर आप डायरेक्टली जूल भी लिख सकते हो। तो एक साइंटिस्ट थे जूल नाम के, उन्होंने अपना नाम दे दिया जूल, कैपिटल लेटर जे लिख दोगे तो भी चल जाएगा। तो ऐसा यूनिट जो होता है वर्क का वो जूल होता है, ये लिख सकते हो। न्यूटन मीटर भी लिखोगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो जूल जे लिख दो डायरेक्टली या फिर न्यूटन मीटर लिख दो, तो ये उसका हो जाएगा एसआई यूनिट, ठीक है। और सीजीएस यूनिट में ये हो गया एसआई यूनिट, और सीजीएस जो यूनिट होता है वो अर्ग होता है, ईआरजी अर्ग। तो ये आप याद रख सकते हो, बाई चांस आपको एग्जाम में पूछ लेगा तो करेगा, लेकिन नहीं, ज्यादातर चांसेस नहीं है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। एंड देखा जाए तो यही था हमारा फाइनल टॉपिक जो हम आपसे डिस्कस कराना चाह रहे थे कि फोर्स एंड वर्क क्या होता है। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही आसानी से क्लियर हो गया होगा। बहुत सिंपल सा प्रैक्टिकल एग्जांपल था यहाँ पे कि फोर्स क्या होता है, फोर्स की वजह से वर्क कैसे होता है और उसका फॉर्मूला क्या होता है। तो कभी भी अगर इनके न्यूमेरिकल भी अगर पूछ देगा ना कि आपका फोर्स इतना है, डिस्प्लेसमेंट इतना है, तो वर्क निकालो, तो आप निकाल सकते हो। बस आपको फोर्स और डिस्प्लेसमेंट को मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही था दोस्तों, खत्म होता है हमारा इस पर्टिकुलर, ये पर्टिकुलर टॉपिक एंड ये पर्टिकुलर चैप्टर भी, जिसका नाम है motion Force and Work. उम्मीद करता हूं कि ये पूरा चैप्टर आपको क्लियर हो गया होगा दोस्तों। बहुत ही अच्छे से एक एक चीज बारीकी से हमने एक्सप्लेन की है, तो आपको अपने लाइफ में बहुत हेल्प करेगा और आप कंसेप्चुअल नॉलेज हेल्प से, आ, के हेल्प से अपने एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स भी लेकर आ जाओगे, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मिलेंगे हमारे अगले लेक्चर में जिसमें हम और एक नया बेहतरीन चैप्टर आपके लिए शुरुआत करेंगे। बस आप लोग अपडेटेड रहिए, प्लेलिस्ट चेक करती रहिए, आपको हर एक चैप्टर जो है जल्द से जल्द मिल जाएंगे। आपका जो भी सिलेबस है, जो भी आपका है, हर एक चीज आपको मिल जाएगा। बस थोड़ा सा पेशेंस रखें। और ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये पूरा चैप्टर आपको कैसा लगा है दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.